जैसा कि आज आप बोर्ड में देख ही रहे होंगे कि हम लोग रीजनिंग सेक्शन में दिशा ज्ञान DIRECTION का आज टॉपिक करने वाले हैं। इससे पहले मैं बता दूं कि कईयों को टॉपिक देखते ही यह सब्जेक्ट या यह टॉपिक बहुत ही इजी लगने लगता है, तो मैं उन सभी से रिक्वेस्ट करूंगा जिनसे मैथ्स नहीं बनता वो प्लीज़ वीडियो को शुरू से देखें और अंत तक देखें। अगर कुछ छूट जाए तो आपसे कहीं ना कहीं बनने नहीं लगेगा। हम लोग लोअर से हायर की ओर चलेंगे। पहले सिंपल क्वेश्चन को करते हुए हम लोग वन बाय वन स्टेप आगे बढ़ेंगे और मेरा आपसे वादा है कि आप मेरे साथ अगर बने रहेंगे तो आपसे मैथ्स के सारे टॉपिक आपसे बनने लगेंगे। चलिए आज हम लोग दिशा से, DIRECTION से कुछ बेसिक चीज़ों को जानते हैं कि जैसा कि आप जानते होंगे हमारे पास चार दिशाएं, मुख्य रूप से चार दिशाएं होती हैं। अगर उन दिशाओं की अगर बात करें, तो एक दिशा है उत्तर, उसी तरह है दक्षिण, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। अगर दिशा की बात करें तो हमारे पास मुख्य रूप से चार दिशाएं होती हैं। यह है उत्तर दिशा, दक्षिण दिशा, पूर्व दिशा और पश्चिम दिशा। इसी को अगर बोल दें इंग्लिश में तो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। इसी तरह अगर देखें तो इन दो दिशाओं क्रमशः उत्तर और पूर्व, पूर्व और दक्षिण, दक्षिण और पश्चिम, पश्चिम और उत्तर, इन दो दिशाओं के बीच का कोण 90 अंश का होता है। चार दिशाएं हैं मुख्य रूप से, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, और क्रमशः दो दिशाओं के बीच का कोण 90 डिग्री का होता है, 90 एंगल बनाते हैं। इसी तरह देखें तो इन चार दिशाओं के चार अन्य सहायक दिशाएं भी होती हैं। इन चार दिशाओं की चार अन्य सहायक दिशाएं होती हैं। कुछ इस तरह से अगर बात करें तो उत्तर और पूर्व के बीच का दिशा उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व, उत्तर और पश्चिम के बीच का दिशा उत्तर पश्चिम, उसी तरह दक्षिण और पूर्व के बीच का दिशा दक्षिण पूर्व कहलाता है, दक्षिण पूर्व, और दक्षिण और पश्चिम के बीच का दिशा दक्षिण पश्चिम कहलाता है। इस तरह से हमने देखा कि हमारे पास चार, मुख्य रूप से चार दिशाएं, उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम, और इन दो दिशाओं के मध्य क्रमशः 90 डिग्री का एंगल बनता है। साथ ही में देखें तो इन चार दिशाओं की चार अन्य सहायक दिशाएं भी होती हैं, जैसे उत्तर पूर्व के बीच उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम के बीच का दिशा उत्तर पश्चिम, दक्षिण पूर्व के बीच का दिशा दक्षिण पश्चिम, और दक्षिण पूर्व के बीच का दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम के दिशा के बीच का दक्षिण पश्चिम। इसी तरह और देखें तो अब इन दो दिशाओं के बीच के मध्य का कोण 45 अंश का होता है। जैसा कि देख रहे हैं कि उत्तर और पूर्व के बीच 90 डिग्री का कोण बनता है, तो उत्तर और उत्तर पूर्व के बीच का कोण ऑब्वियस है 45 डिग्री का होगा। इसी तरह अन्य ये भी 45 का होगा और ये 90 डिग्री का होगा। इसी तरह हमने इन दिशाओं को जाना। अब जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो कई हमें टर्मोलॉजी मिलता है, हमें कई टर्म्स मिलते हैं, शब्दावली मिलता है, जिससे हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर हम बात करें दाएं, तो हमारा दायां राइट हैंड साइड को हम लोग दाएं या दायां बोलते हैं, दायां या right hand side, right hand side. उसी को अगर बात करें, जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते जाएं तो इस तरह के हमें शब्दावली का उपयोग मिलता है क्वेश्चन में कि कोई व्यक्ति अपने दायां या दाएं ओर मुड़ जाता है, वही दायां राइट हैंड भी कहलाता है। वही राइट हैंड को हम लोग दक्षिणावर्त भी बोलते हैं, दक्षिणावर्त भी बोलते हैं। और दक्षिणावर्त के साथ ही साथ कई बार सूर्य बोलते हैं, घड़ी के सुई की दिशा में भी मिलता है, घड़ी की सुई की दिशा, घड़ी की सुई की दिशा। इस तरह से अगर यह शब्दावली हमें क्वेश्चन में मिले कि दायां, राइट हैंड साइड, दक्षिणावर्त या घड़ी की सुई की दिशा, ये सारे चीज़ें हमें एक ही ओर इंडिकेट कर रहा है, दाएं ओर, अपने अपने दाएं ओर, राइट हैंड साइड की ओर। इसी तरह अगर हमें बायां मिले, बायां, इसी को बोलें left hand side, left hand side. अगर दक्षिणावर्त की जगह में अब यहाँ आ जाएगा वामावर्त, वामावर्त और घड़ी के सुई की विपरीत दिशा, घड़ी की सुई की विपरीत दिशा, घड़ी की सुई की विपरीत दिशा। इस तरह से इन शब्दावलियों को हम लोग अगर याद रखें और DIRECTION का क्वेश्चन करना चाहें तो हमें कई मायनों में क्वेश्चन को सॉल्व करने में, हल करने में बहुत ही आसानी होगी। इसलिए मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि आप इन शब्दावलियों को अच्छे से याद रखें ताकि आपको क्वेश्चन हल करते समय, सॉल्व करते समय बिल्कुल प्रॉब्लम ना हो। फिर से देखें एक बार, तो हमारा दायां ही राइट हैंड साइड, उसी को हम लोग दक्षिणावर्त या घड़ी की सुई की दिशा में। अगर बात करें बायां या लेफ्ट हैंड साइड का तो वही वामावर्त कहलाता है, या घड़ी की सुई की विपरीत दिशा के बारे में वह बात कर रहा है। तो हमने देखा मुख्य रूप से चार दिशाएं और शब्दावलियों को हमने जाना। आगे देखते हैं। अब इतना अगर आपको याद होगा तो हम वन बाय वन टाइप 1 के क्वेश्चन जो हमारे ब्लैक बोर्ड में पहले से लिखा हुआ है हम लोग इजीली सॉल्व करते चले जाएंगे। इससे पहले और थोड़ा सा अगर जान लें कि अगर हमें कहीं पे क्वेश्चन में पूछे कि हमें मूल बिंदु से वह किस दिशा में है, तो जिस दिशा से मूल बिंदु से ही हम लोग वहाँ पे DIRECTION बना लेंगे और उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। कईयों को मैंने ये भी देखा है अपने टीचिंग के दौरान कि कईयों को बायां और दायां मुड़ने में भी बहुत दिक्कत होता है। तो अगर बोले अगर कोई कि कोई व्यक्ति सपोज राम उत्तर दिशा की ओर चल रहा है, अगर राम उत्तर दिशा की ओर चल रहा है तो वहाँ पे हम लोग कुछ इस तरह से अगर बना लें तो उत्तर दिशा की ओर, तो आप ही अगर सोचें कि वहाँ पे खड़े होकर देखें तो यह हमारा बायां होगा और यह हमारा दायां होगा, इधर बायां और दायां होगा। मीन्स उत्तर दिशा की ओर जाते समय बायां इधर दायां इधर। अब सपोज कुछ दूरी चलने के बाद अपना दायां मुड़ जाता है, मीन्स इधर मुड़ जाएगा। अब इधर मुड़ने के बाद फिर से आप क्या करो, यहाँ पे कुछ इस तरह से फिर बना लेंगे तो इधर हमारा बायां हो जाएगा और इस दिशा की ओर दायां। अब फिर यहाँ से अगर कहीं भी बोले कि वो बायां मुड़ा है तो बायां मुड़ेगा तो इधर मुड़ जाएगा क्योंकि बायां अपर साइड है। अगर यहीं पे वो बोले कि फिर से दायां मुड़ता है तो नीचे दायां मुड़ जाएगा। तो अगर इस कॉन्सेप्ट को अगर याद रखें आप तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करते समय बहुत ही आसानी होगी। साथ ही साथ अगर क्वेश्चन में देखें तो कई बार पूछता है कि वह मूल बिंदु से किस दिशा की ओर है, तो जिस जहाँ पूछे वो उस जगह पे हम लोग क्या बना लेंगे, एक दिशा बना लेंगे और अपने आंसर को जस्टिफाइड करेंगे। तो चलिए अब देखते हैं वन बाय वन टाइप 1 के क्वेश्चंस को। जैसे कि पहला टाइप 1 के क्वेश्चन में मैंने पहला क्वेश्चन लिया हुआ है, आप देख सकते हैं अजय 6 किलोमीटर उत्तर में चलता है। अजय 6 किलोमीटर उत्तर में चलता है, फिर वह अपने दाएं मुड़कर 6 किलोमीटर चलता है, फिर वह अपने दाएं ओर चलता है 6 किलोमीटर। तो बताइए वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है। तो मेरा मानना है कि सबसे पहले आप क्वेश्चन को आराम से इत्मीनान से पढ़िएगा। क्वेश्चन पढ़ के अगर समझ में आने लगे आपको तो 50% क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो चुका है। तो अगर जाएं हम लोग सॉल्यूशन 1 में, सॉल्यूशन 1 की अगर बात करें तो अजय 6 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है। तो मैं कुछ इस तरह से DIRECTION अगर बना लूँ, जिसमें हमने देखा ही है कि ये हमारा उत्तर है और ये दक्षिण, इधर है पूर्व और इधर है पश्चिम। अब क्वेश्चन में बोला ही गया है कि अजय 6 किलोमीटर उत्तर में चलता है। तो सपोज इस मूल बिंदु से स्टार्ट करके अजय 6 किलोमीटर, सपोज ये हमारा कितना है 6 किलोमीटर है, तो अजय कितना किलोमीटर चला, 6 किलोमीटर उत्तर की ओर चला। उसके बाद फिर वो अपने दाएं मुड़ जाता है। अब यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से हम लोग ड्रॉ कर लें तो बायां इधर हुआ और दायां इधर हुआ, और वह अपने दाएं मुड़ रहा है, मीन्स 6 किलोमीटर चलने के बाद किधर मुड़ेगा, वो दाएं मुड़ेगा। अब देखते हैं कितना किलोमीटर दाएं मुड़ने के बाद फिर वो 6 किलोमीटर चल रहा है, मीन्स ये 6 किलोमीटर चला होगा और कहीं पे जाके रुकेगा। अब यहाँ पे हम लोग अगर बना लें इस तरह से तो फिर ये हमारा बायां हो जाएगा और ये वाला पोर्शन दायां हो जाएगा। तो पहले मूल बिंदु से 6 किलोमीटर चला, 6 किलोमीटर चलने के बाद वो अपने दाएं मुड़ा, दाएं मुड़ने के बाद वह 6 किलोमीटर चला और फिर 6 किलोमीटर चलने के बाद वह फिर अपने दाएं ओर मुड़ा है, मीन्स दाएं किधर है, यहाँ पे खड़े होके देखें तो नीचे, मीन्स 6 किलोमीटर फिर चला होगा वो। अब देखिए ये 6 किलोमीटर है मूल बिंदु से और ये भी अगर 6 किलोमीटर है तो कहाँ पहुँच जाएगा, इस आधार लाइन पे पहुँच जाएगा वो। इस तरह से हमने देखा कि पहले 0 मूल बिंदु से 6 किलोमीटर, फिर 6 किलोमीटर और 6 किलोमीटर। सपोज इसको O दें और इस बिंदु को O दें तो OA इन दोनों के बीच की दूरी होगी। तो पहला क्वेश्चन पूछा क्या है, वो प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है और किस दिशा में है। प्रारंभिक स्थान की बात कर रहा है तो प्रारंभिक स्थान कहाँ से स्टार्ट किया था वो, 0 से। ये इसका प्रारंभिक स्थान है। तो प्रारंभिक स्थान से वो कितने दूरी पर है, तो ए यहाँ से यहाँ तक मीन्स OA की दूरी कितना, अगर ए 6 किलोमीटर है तो ये भी 6 किलोमीटर होगा, अतः OA is equal to कितना, 6 किलोमीटर। कहाँ से, प्रारंभिक स्थान से। उसी तरह पूछा गया है कि वह किस दिशा से है प्रारंभिक स्थान से, तो प्रारंभिक स्थान से अगर उसको देखें इधर तो वह किस दिशा में है, पूर्व दिशा की ओर, पूर्व दिशा की ओर।
पूर्व दिशा की ओर। इस तरह से अगर हमने देखा कि पहला एक आंसर है कि अजय अपने प्रारंभिक स्थान से 6 किलोमीटर की दूरी पर पूर्व दिशा में इस है। तो हमने पहले क्वेश्चन को बड़े इत्मीनान से सॉल्व किया। इस तरह से अगर आप देखें तो आपसे बनने लगेगा। दूसरा इसी में पहले का ये बी क्वेश्चन है, इसको देखें आप। अजय ने कुल कितनी दूरी तय की और वह अब किस दिशा की ओर जा रहा है। तो देखें अगर वह कुल दूरी की बात कर रहे हैं, कितनी दूरी तय की, तो अजय अगर बी क्वेश्चन को देखें तो अजय कितनी दूरी चला, ओ सपोज इसको बी नाम दें और इसको सी नाम दें, तो अजय कितनी दूरी चला है, ओ बी चला पहले, ओ बी से बी सी चला, बी सी के बाद सी ए चला, इस तरह से वो 3 बार चला है। अगर देखें तो ओ ए की दूरी कितनी, 6 किलोमीटर, फिर बी सी की दूरी कितनी, 6 किलोमीटर, और सी ए की दूरी कितनी, 6 किलोमीटर। इस तरह से अगर देखें तो अजय कुल 18 किलोमीटर चला है। तो अजय ने कुल कितनी दूरी तय की, अजय ने कुल दूरी कितने तय की, 18 किलोमीटर की कुल दूरी तय की। अगर देखें तो अजय कुल दूरी कितनी तय कर रहा है, 18 किलोमीटर की कुल दूरी तय कर रहा है वहाँ पे अजय। और आगे देखें और वह किस दिशा की ओर जा रहा है, अभी वो सी से ए की ओर जा ही रहा था और यहाँ पे रुका है। तो फाइनली अगर देखें तो किस दिशा की ओर जा रहा है वो दक्षिण दिशा की ओर अग्रसर है, दक्षिण दिशा की ओर अग्रसर है। इस तरह से हमने देखा कि अजय ने कुल कितनी दूरी तय की, अजय ने कुल 18 किलोमीटर की दूरी तय की और वह अभी किस दिशा की ओर जा रहा है, तो अजय अभी दक्षिण दिशा की ओर जा रहा है। इसी तरह इस सिंपल क्वेश्चन में हमने दो टाइप के क्वेश्चन देखा। अगर आपसे इतना बन रहा है तो इसी में डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि अजय सी से ए पॉइंट में पहुंचने के बाद उसका बायां हाथ किस दिशा की ओर है। अगर इस टाइप का अगर क्वेश्चन पूछ दे इसी में सी करके कि उसका बायां हाथ किस दिशा की ओर है, तो बायां हाथ उसके पूर्व दिशा की ओर है। क्यों, यहाँ आके वो खड़ा हो गया है ना, तो इस तरह से अगर देखें तो इधर चल रहा था वो, तो इधर बायां होगा और इधर दायां होगा। तो बायां हाथ किधर है उसका, पूर्व दिशा की ओर, दायां हाथ किधर है उसका, पश्चिम दिशा की ओर, उसका पृष्ठ भाग किधर है, उत्तर दिशा की ओर। इसी तरह डिफरेंट टाइप के भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, तो प्लीज़ क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा और बनाइएगा। आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन।
अगर दूसरा क्वेश्चन की बात करें तो दूसरे क्वेश्चन में शंकर पूरब की ओर 15 मीटर चला, शंकर पूरब की ओर 15 मीटर चला। तो सॉल्यूशन 2 की अगर बात करें, सॉल्यूशन 2 की अगर बात करें तो सबसे पहले हम लोग इस दिशा को बना लें। पहली बार अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और आप मैथ से अगर डरते होंगे तो प्लीज़ बच्चे की तरह ही सॉल्व करने की कोशिश करें, इससे आपको आसानी होगी। और जिस दिन आपसे अच्छे से बनने लगेगा, आप दौड़ना जिस दिन स्टार्ट कर लेंगे उस दिन आपको इस तरह बनाने की ज़रूरत नहीं होगी, आप ऑटोमेटिकली ओरली करते भी चले जाएंगे। मगर अगर आप पहली बार बनाना सीख रहे हैं तो please one by one step को फॉलो कीजिए। देखिए शंकर पूरब की ओर 15 मीटर चला, तो हमने कहा ही था कि यह हमारा उत्तर दिशा, ये दक्षिण दिशा, और बात करें पूर्व दिशा और साथ ही साथ पश्चिम दिशा। तो शंकर 15 किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर चला, 15 मीटर। तो ये हमारा 0 पॉइंट से अगर स्टार्ट करें तो पूर्व की ओर सपोज ये 15 मीटर है, 15 मीटर चला शंकर, 15 मीटर पूर्व की ओर चला और रुक गया, फिर दाएं मुड़ा। अब देखिए इधर अगर वो चल रहा होगा तो इस तरह से बना लें तो इधर बाएं और इधर दायां होगा। तो 15 मीटर चलने के बाद वह अपने दाएं मुड़ता है और 20 मीटर चलता है। वह अपने दाएं मुड़ता है मीन्स इधर चलेगा और कितना चलेगा, 20 मीटर चलेगा। कुछ यहाँ से सपोज मान लें कि 20 मीटर है, दाएं मुड़ के वो 20 मीटर चला। अब फिर वो अपने दक्षिणावर्त मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे टर्मिनोलॉजी यूज हुआ है दक्षिणावर्त। दक्षिणावर्त अगर ये आपको याद ना हो दक्षिणावर्त तो आप यहीं फंस जाएंगे। और मैंने अपने पहले ही बताया था कि दक्षिणावर्त मतलब क्या, दायां ही। तो यहाँ पे पहुँचने के बाद अगर इस तरह से अगर देखें तो इधर इसका बायां होगा और इधर क्या होगा, दायां। और यही दक्षिणावर्त घूम रहा है, दक्षिणा मीन दायां दिशा। तो यह 20 मीटर चलने के बाद दक्षिणावर्त मुड़ता है और 15 मीटर चला, मीन्स ये यहाँ से 15 है तो ये भी कितना चलेगा, यहाँ से 15 मीटर चलेगा। दक्षिणावर्त मुड़ा है मीन्स दायां मुड़ा और 15 मीटर चला। तो यहाँ से यहाँ सपोज नेमिंग करें, अगर ये 0 है, ये अगर B है, ये अगर C है और ये अगर D है, तो OA अगर 15 है तो CD भी कितना होगा, 15 मीटर की दूरी होगी। तो वह कहाँ पे पहुँच गया, D पे चला गया। अब शंकर अपने शुरुआती बिंदु से किस दिशा की ओर है, शुरुआती बिंदु से अगर बात कर रहे हैं तो शुरुआती यहाँ से चालू किया था, ओ पॉइंट से चालू किया था।
इस तरह से शुरुआती बिंदु पे ही हम लोग क्या बना लेंगे, दिशा बना लेंगे। अब शुरुआती बिंदु से देखें तो कहाँ पे है, डी पे है, मीन्स किधर है वो, दक्षिण दिशा की ओर है। अब शंकर शुरुआती बिंदु से किधर है, शंकर शुरुआती बिंदु से, शंकर शुरुआती बिंदु से दक्षिण दिशा की ओर है, दक्षिण दिशा की ओर, दक्षिण दिशा की ओर है। यही हमारा आंसर है, किस दिशा की ओर है। अगर क्वेश्चन इसी में, अगर टाइप ए क्वेश्चन में इसको ए बोलें और बी इस तरह से और कुछ पूछा जाए कि वो अपने मूल बिंदु से कितनी दूरी पर है, अगर वह मूल बिंदु से कितनी दूरी पर है, अगर इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो ए यहाँ से OA 15 था, AC हमारा 20 मीटर था, तो देखें अगर तो AC is equal to OD और ये किसके इक्वल है, 20 मीटर के इक्वल है। अतः अगर इसी क्वेश्चन में ये पूछ दिया जाए कि वो अपने शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो OD equal to AC होगा और AC है हमारा 20 मीटर, तो शंकर शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर होगा, 20 मीटर की दूरी पे होगा। इसी तरह अन्य क्वेश्चन भी इसमें पूछे जा सकते हैं कि पहुंचने के बाद इसका पृष्ठ भाग किधर है, तो जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए इस तरह से आप बनाते चले जाएंगे। तो इस तरह से हमने दूसरा क्वेश्चन भी देखा। आइए देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। तीसरे क्वेश्चन की अगर बात करें तो रोहन P बिंदु से उत्तर दिशा में 20 किलोमीटर चलता है। यहाँ पे अगर फिर से सॉल्यूशन 3 की बात करें, सॉल्यूशन 3 ले लें, प्रश्न 3 का आंसर अगर देखें तो फिर से हम लोग अपना दिशा इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे, जिसमें से उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम है। इस तरह से देख लेंगे। अब आगे बढ़ें तो रोहन P बिंदु से उत्तर दिशा में 20 मीटर चलता है। अगर सपोज मूल बिंदु हम लोग इसको 0 माने तो रोहन P बिंदु से, अब नाम ही दिया इसमें P बिंदु, तो 0 की जगह इसको P ले लें। P बिंदु से उत्तर दिशा में 20 मीटर चलता है और यहाँ से उत्तर किधर होगा, यही होगा हमारा, और उत्तर की ओर कितना चलता है वो 20 किलोमीटर। तो 20 किलोमीटर रोहन चलने के बाद रुक जाता है।
फिर दाएं 10 मीटर चलता है, 20 मीटर चलता है। तो देखें अगर यहाँ पे हम लोग फिर इस तरह से बना लें तो इधर बायां और इधर क्या होगा, दायां, और इधर बायां। इस तरह चलने के बाद वह 20 मीटर चलता है, फिर अपने दाएं 10 किलोमीटर चलता है। तो बायां इधर, यहाँ चलने के बाद दायां किधर होगा, इधर होगा, और ये कितना चल रहा है, 10 किलोमीटर। अब इधर चलने के बाद फिर से हम लोग क्या कर लें, इस तरह से बना लें तो इधर हमारा क्या होगा, बायां, और इधर क्या होगा, दायां। तो P बिंदु से 20 किलोमीटर चलता है उत्तर दिशा की ओर, और यहाँ से चलने के बाद फिर वो अपने दाएं मुड़ता है और 10 किलोमीटर चलता है, और यहाँ पहुँचने के बाद वो पुनः दाएं मुड़ता है, पुनः दाएं मुड़ता है, मीन्स यहाँ से वो किधर मुड़ रहा है, फिर दाएं मुड़ता है, पुनः दाएं मुड़ता है तथा 20 किलोमीटर चलता है। मीन्स पहले क्वेश्चन की तरह फिर से कहाँ पे पहुँच गया, 20 किलोमीटर चलता है। मीन्स नाम दे दें PA, और इसको अगर B दे दें, इसको C दे दें, तो PA अगर 20 है तो BC भी कितना होगा, 20 किलोमीटर होगा। चलता है तथा 20 किलोमीटर चलकर बिंदु Q पर पहुंच जाता है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन में हमें Q नाम दिया है तो हम लोग Q कर देते हैं इसको। Q बिंदु पर पहुंचता है। रोहन का मुख किस दिशा की ओर है? अगर देखें तो यहाँ पे अगर पहुंचने के बाद रोहन का मुख किस दिशा की ओर है, रोहन कुछ इस तरह से आ रहा था, ये इसका बायां था और ये हमारा दायां था। तो रोहन किधर देख रहा था, दक्षिण दिशा की ओर देख रहा था। अगर देखें तो रोहन B से Q की ओर चल रहा था, B से Q की ओर चल रहा था, मीन्स Q की दिशा की ओर देख रहा है, और ये Q दिशा किधर है, दक्षिण की ओर है, दक्षिण की ओर है। क्यों? क्योंकि रोहन B point उत्तर से दक्षिण की ओर जा रहा था। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि रोहन Q point में पहुंचने के बाद उसका मुख किस दिशा की ओर है। तो हमने जाना कि रोहन का मुख किधर है, दक्षिण दिशा की ओर है, दक्षिण दिशा की ओर है। इसी में और भी कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि रोहन अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। तो अगर बात करें प्रारंभिक स्थान से दूरी, तो AB अगर 10 किलोमीटर है, अगर यहीं पे अगर इसी में दूसरा क्वेश्चन अगर डाल दिया जाए कि रोहन अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, तो यहाँ पे PQ ही वह दूरी है, और PQ किसके बराबर है, AB के, और AB है हमारा 10 किलोमीटर। देखिए PQ और AB दोनों इक्वल हैं, और AB हमको पता है 10 किलोमीटर, तो PQ भी कितना होगा, 10 किलोमीटर। अतः रोहन अपने प्रारंभिक स्थान से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। इसी में और भी क्वेश्चन डाल दिया जाए, तीसरा क्वेश्चन कि रोहन अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा की ओर है। तो प्रारंभिक स्थान से, तो P प्रारंभिक स्थान में हम लोग इस तरह से DIRECTION बना लेंगे।
इस P point पे, और ये कहीं पे रोहन इस दिशा में है और ये दिशा क्या कहलाता है, पूर्व। तो रोहन अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा की ओर है, पूर्व दिशा की ओर है। तो इस तरह से हमने DIRECTION में टाइप 1 क्वेश्चन में हमने डिफरेंट टाइप के अलग अलग सिंपल क्वेश्चन आज देखा। अगर यह वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और अगर आपसे मैथ्स नहीं बनता है तो प्लीज़ वन बाय वन करके मेरे सारे वीडियो देखिए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपसे सारे मैथ्स के टॉपिक आपसे बनने लगेंगे। आपसे प्लीज़ वीडियो को स्किप करके बिल्कुल ना देखें, इससे कोई चीज़ अगर आपसे छूटता है तो अब बनने नहीं लगेगा। तो प्लीज़ अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, कुछ कमी हो तो कमेंट बॉक्स में आप हमें बता सकते हैं कि हम उसमें फिर सुधार करेंगे। और अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को अपने स्टडी सर्कल में शेयर कीजिए। Thank you.